Hello friends, welcome to Easy Notes 4u Online study channel. आप सबके अपने यूट्यूब चैनल पे आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। फ्रेंड्स, जैसा कि आप जानते हो कि हर साल हम पेपर वन के साथ साथ कुछ पेपर टू के पी वाई क्यूज भी सॉल्व करवाते हैं। तो यहाँ पर आज आप देख सकते हैं sociology का ये इम्पोर्टेंट क्वेश्चन पेपर जो 2023 में आपसे पूछा गया। 11 मार्च 2023 शिफ्ट वन का ये क्वेश्चन पेपर है। तो चलिए जल्दी से स्टार्ट कर लेते हैं क्योंकि टाइम कम बचा है और बहुत ज़रूरी है ये देखना कि किस तरीके के क्वेश्चन एग्जाम में पूछे जाते हैं। तो पहले क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। Question number one, the first wave of feminism was synonymous with. नारीवाद की प्रथम लहर निम्नलिखित में से किसके समानार्थी है? करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर डी, स्त्रियों का नारी मताधिकारी आंदोलन करती आंदोलन। नारीवाद की पहली लहर कहा जाता है इसे। किसे? स्त्रियों का नारी मताधिकार आंदोलन कर्त्री आंदोलन को। इसकी शुरुआत कहाँ हुई थी? अमेरिका में सेनेका फॉल्स कन्वेंशन में हुई थी। Question number two, who governed पुस्तक के लेखक कौन है? करेक्ट आंसर है option number B, Robert Dahl. Option number two इस क्वेश्चन का सही आंसर है, लेकिन हो सकता है अगली बार आपसे इससे मिलते जुलते क्वेश्चन पूछे जाएं। तो यहाँ पर क्वेश्चन नंबर टू का जो सही आंसर है बी, उसका डिटेल जरूर पढ़ लीजिए। रॉबर्ट डहल एक प्रसिद्ध अमेरिकी राजनीतिविद और राजनीति संदर्भ विश्लेषक थे जो बीसवीं सदी के महत्वपूर्ण विद्वानों में से एक थे। उनके द्वारा पुस्तक लिखी गई। कभी-कभी पुस्तक और उसके लेखक का नाम पूछ लिया जाता है, हु गवर्न्स, और डेमोक्रेसी एंड इट्स क्रिटिक्स काफी प्रसिद्ध है। डहल ने अपनी पुस्तक हु गवर्न्स में अमेरिकी नगर में लोकतंत्र और शक्ति के बारे में लिखा है। उन्होंने यह अध्ययन किया कि अमेरिकी नगर के निकट स्थित नगरों में कौन से ताकतवर लोग हैं और वे अपनी शक्ति का किस तरह से उपयोग करते हैं। क्वेश्चन नंबर थ्री, ध्यान रखिए ये पीडीएफ जिसको भी चाहिए यूथ कंपटीशन की बुक है, आप लोग डायरेक्टली परचेस कर सकते हो या फिर आप हमारे Telegram पर भी जुड़ सकते हो जहां पर आपको ये प्रोवाइड की जाएगी। तो women's role in economic development पुस्तक के लेखक निम्नलिखित में से कौन है? करेक्ट आंसर क्या होगा? Option number A, option number A Esther Boserup. Women's role in economic development पुस्तक के लेखक हैं एस्टर बोसरप। वो एक डेनिश अर्थशास्त्री भी हैं जिन्होंने आर्थिक और कृषि विकास का अध्ययन किया था। क्वेश्चन नंबर फोर, इस तरीके की एक मैचिंग आई थी जहां पे नगरीय परिस्थितिकी के प्रारूप और प्रारूप के प्रतिपादक यानी प्रोपोनेंट ऑफ मेडल्स और मॉडल्स ऑफ अर्बन इकोलॉजी दिया हुआ था। इस तरीके की एक मैचिंग थी। ध्यान से देखिए, सकेंद्रीय अचल प्रारूप, क्षेत्र प्रारूप, बहुकेंद्रक प्रारूप या पारिस्थितिकी विश्लेषण हो सकता है जो अभी यहाँ पर आपको मैचिंग दिखाई दे रहा है, इस बार एग्जाम में उसी के ही आपको स्टेटमेंट पूछ लिए जाएं कि बताइए इसमें ये किसके द्वारा दिया गया, सकेंद्रीय अचल प्रारूप किसके द्वारा दिया गया, या फिर एक स्टेटमेंट हो सकता है कि बहुकेंद्रक प्रारूप किसके द्वारा दिया गया।
तो देख सकते हैं यहाँ पे जो सही आंसर है वो क्या होगा। यहाँ से कोड में आपको आंसर करना होता है। सकेंद्रीय अचल प्रारूप बर्गेस, क्षेत्रक प्रारूप होमर होएट, बहुकेंद्रक प्रारूप हैरिस उलमान और पारिस्थितिकी विश्लेषण Amos Hawley. Question number five, फिर से एक मैचिंग है और यहाँ पर टर्मिनोलॉजी दिया है और सिद्धांतकार द्वारा प्रयुक्त किए गए यहाँ पर किसके द्वारा प्रयुक्त किया गया वो पूछा है। तो इस क्वेश्चन का जल्दी से एक बार आंसर करिए क्या होगा। Governing elite, ruling class, veto group और टॉप लीडर्स। इस क्वेश्चन का सही आंसर क्या होगा? मैचिंग में आपको आंसर करना है इस क्वेश्चन का, जिसको भी इस क्वेश्चन का आंसर आता है। ना सिर्फ हम पीवाईक्यू सॉल्व करेंगे बल्कि बीच-बीच में से आपसे क्वेश्चन भी पूछते जाएंगे, इसलिए रेडी रहिए, क्वेश्चन को पढ़िए और आंसर करिए। सही आंसर है ऑप्शन नंबर बी। इस क्वेश्चन का सही आंसर ऑप्शन नंबर बी। शासकीय अभिजात वर्ग परेटो, शासक वर्ग मार्क्स, वीटो समूह रीसमॉन और शीर्ष नेता यानी top leaders Floyd Hunter. Next question, question number six, फिर से एक मैचिंग है, लिस्ट ऑफ कॉन्सेप्ट और थ्योरिस्ट। यहाँ पर आपके सामने एक मैचिंग दी गई है, इसी तरीके की आपको बहुत सारी मैचिंग देखने को मिल सकती है। डायरेक्टली चलते हैं इसके आंसर पे। सही आंसर है ऑप्शन नंबर बी। अपचारी क्षेत्र किसके द्वारा दिया गया? क्लिफोर्ड शॉ के द्वारा। उपसांस्कृतिक सिद्धांत अल्बर्ट कोहेन के द्वारा। विभेदक अवसर सिद्धांत क्लोवर्ड एंड ओहलिन के द्वारा। लेवलिंग सिद्धांत हावर्ड बेकर के द्वारा। क्वेश्चन नंबर सेवन, और ये क्वेश्चन बहुत बार पूछा गया क्वेश्चन है कि किसने रुग्ण भूमिका की अवधारणा बनाई थी? Who gave the concept of sick role. जल्दी से इस क्वेश्चन को का जो आंसर है कमेंट कर दीजिए। जल्दी से इस क्वेश्चन का जो आंसर है कमेंट कर दीजिए। Option A Merton, option number B Parsons, option number C Smelser और ऑप्शन नंबर डी मिल्स। चलिए देखते हैं सही answer. Question number C, sorry question number seven option number B. कार्यात्मक सिद्धांतवादी टॉलकोट पर्सन ने अपनी पुस्तक किसमें द सोशल सिस्टम में रुग्ण भूमिका की अवधारणा प्रस्तुत की थी। पूछा जा सकता है कि रुग्ण भूमिका किसमें बोला गया, द सोशल सिस्टम में किसके द्वारा? पार्सन्स के द्वारा। पार्सन ने अस्वस्थ की भूमिका को विचलन के रूप में या सामाजिक अपेक्षाओं के विरुद्ध जाने के रूप में देखा, क्योंकि एक बीमार व्यक्ति के व्यवहार आदर्श से भिन्न पैटर्न होते हैं। स्वास्थ्य एक कार्यात्मक समाज के लिए आमतौर पर आवश्यक है जो बीमार व्यक्ति को बीमार भूमिका में धकेल देता है। क्वेश्चन नंबर एट, किन विद्वानों ने भारत में जाति और राजनीति के मध्य संबंधों पर व्यापक रूप से लेखन किया है? क्वेश्चन नंबर एट, Rajni Kothari, Norman Palmer, Miller या कैंपबेल। यहाँ से आपको चूज करना है आंसर और यहाँ से आपको सेलेक्ट करना है। तो सही आंसर है option number C, A B C D E, ये सभी के सभी, ये सभी के सभी, Rajni Kothari, Norman Palmer, Miller, Campbell और की। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं। क्वेश्चन यहाँ पर याद रखिएगा, रजनी कोठारी की अगर पुस्तक के बारे में पूछा जाए तो कास्ट इन इंडियन पॉलिटिक्स इनकी बुक है, जिन्हों जिसमें इन्होंने राजनीति में जाति की भूमिका का भी विस्तृत विश्लेषण किया। क्वेश्चन नंबर नाइन, जहां पर आपकी फिर से एक मैचिंग है, ए आर देसाई यानी लेखक और उनकी बुक, जैसा कि मैंने आपको भी बताया था। A R Desai peasant struggle in India. अब बुक अगर आपको पता है या राइटर आपको पता है तो आराम से इस क्वेश्चन का आंसर कर लेंगे। काफी लंबा क्वेश्चन है तो डायरेक्टली यहाँ पर मैं इसका आपको आंसर दिखाने वाली हूँ। डी एन डांगरे इनकी जो बुक है इनका क्या नाम है, तो डायरेक्टली चलते हैं आंसर पे। सही आंसर है ऑप्शन नंबर सी, यानी देसाई जी की जो बुक है वो peasant struggle in India, Dhanagare peasant movement in India, David Hoffman peasant resistance in India, Barrington Moore junior की जो बुक है उसका नाम है social origins of dictatorship and democracy, Lord and peasant in the making of the modern world. चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर टेन जो कि फिर से एक मैचिंग है। यहाँ पे टर्म्स और उसकी मीनिंग पूछी गई है, यानी अगर पॉलिटिकल एलाइट्स हैं या बिजनेस एलाइट्स हैं, सोशल एलाइट्स हैं और इंटेलेक्चुअल हैं, तो यहाँ पर उनसे रिलेटेड कौन सा कॉन्सेप्ट हो सकता है ये आपसे पूछा गया है। ध्यान से देखिए इस क्वेश्चन के आंसर को, ऑप्शन नंबर बी राजनीतिक अभिजात्य। यहाँ पे क्या हो जाएगा, राजनीतिक अभिजात, शक्ति के अभिजात्य, व्यवसायिक अभिजात, संपदा के अभिजात्य, सामाजिक अभिजात्य, सम्मान के और बौद्धिक ज्ञान के। नेचुरल सी बात है, बौद्धिक किसमें हो जाएगा, ज्ञान हो जाएगा, व्यवसाय संपदा हो जाएगी। यहाँ पर राजनीति का संबंध किससे हम मान सकते हैं, शक्ति, इलाइट ऑफ पावर से। बिजनेस में क्या होता है, वेल्थ की बात करते हैं, धन संबंधी बात होती है। सोशल इलाइट में क्या होता है, सम्मान से संबंधित। इंटेलेक्चुअल जो दिमाग से रिलेटेड है, इलाइट ऑफ नॉलेज। तो थोड़ा सा यहाँ दिमाग लगाएंगे तो आंसर सॉल्व कर लेंगे। क्वेश्चन नंबर इलेवन, उस अर्थव्यवस्था को किस रूप में जाना जाता है जिसमें बहुत सारा कार्यबल भौतिक उत्पादन या भौमिक वस्तुओं के वितरण में सम्मिलित नहीं होता, लेकिन उनके अभिकल्प, डिजाइन, विकास, प्रौद्योगिकी, विपणन, बिक्री और सर्विसिंग में कार्यरत रहता है। क्वेश्चन नंबर इलेवन, सही आंसर क्या होगा इस क्वेश्चन का?
ऑप्शन नंबर बी, ज्ञान आधारित अर्थव्यवस्था। ज्ञान आधारित अर्थव्यवस्था के रूप में जाना जाता है। ज्ञान आधारित अर्थव्यवस्था में उत्पादक, उत्पाद सेवाओं का निर्माण, विपणन ज्ञान, विज्ञान, टेक्निकल प्रगति के आधार पर होता है। जैसे अगर आप लोगों को ध्यान हो तो यहाँ पर इस समय जैसे अमेज़न होता है, ठीक है, अमेज़न हो गया, फ्लिपकार्ट हो गया, यहाँ पे क्या होता है, टेक्नोलॉजी का भी इस्तेमाल है, प्रोडक्ट भी हैं, सेवाएं भी हैं, ज्ञान भी है, विज्ञान भी है और टेक्निकल है, ठीक है। इसमें भौतिक उत्पादन नहीं होता है, तो ये ज्ञान आधारित अर्थव्यवस्था के अंतर्गत काउंट की जाती है। बल्कि उत्पाद और सेवाओं के निर्माण, विक्रय में विशेषज्ञता, ज्ञान आधारित प्रणालियों का उपयोग किया जाता है। एग्जाम्पल के तौर में मैंने आपको बता दिया है, ये है आपकी ज्ञान आधारित अर्थव्यवस्था, यानी वो लोग खुद माल बनाते नहीं हैं लेकिन बेचते हैं, सर्विस भी देते हैं, टेक्निकल भी ये सारी चीजें, भाई कॉल सेंटर पे आप बात करते हो, डिलीवरी आ रही है, सारी चीजें टेक्नोलॉजी पे है, ठीक है। क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व है, arrange the following works chronological, कृतियों को कालक्रमानुसार यानी जो पहले आया है उसके आधार पर यहाँ पर व्यवस्थित करना है। अब आप ध्यान से एक बार देख लीजिए, the post modern condition, economy and society, the division of labour in society, the German ideology, the culture industry, enlightenment as mass deception. Correct answer option number C. सबसे पहले क्या आया, German ideology 1845, division of labour in society 1893, economy and society 1921, the culture industry 1944, the post modern condition 1979। Question number thirteen, question number thirteen, उस प्रक्रिया को किस रूप में जाना जाता है जिसके माध्यम से सामाजिक जीवन के विभिन्न क्षेत्रों पर धर्म का प्रभाव क्रमिक रूप से शिथिल होता जा रहा है? Option number C, sorry option number D, secularisation यानी धर्म निरपेक्षीकरण। उस प्रक्रिया को हम धर्म निरपेक्षीकरण यानी सेकुलराइजेशन कहते हैं जिसके माध्यम से सामाजिक जीवन के विभिन्न क्षेत्रों पर धर्म का प्रभाव क्रमिक रूप से शिथिल होता जा रहा है, यानी कम पड़ता जा रहा है, भेदभाव को कम करने का प्रयास किया जा रहा है। क्वेश्चन नंबर फोर्टीन, एक मैचिंग जहां पे फिर से ऑथर और उनकी बुक है, David Harvey, Manuel Castells, John Logan और हार्वे। यहाँ पर इसके ऑप्शन दिए गए हैं तो डायरेक्टली मैं आपको आंसर दिखा रही हूँ। डेविड हार्वे की है social justice and the city, Manuel Castells the urban question, John Logan Harvey urban fortune fortunes और जिगमंड बोमन की है wasted lights modernity and its outcast. Question number fifteen, फिर से यहाँ पे क्रोनोलॉजिकल ऑर्डर में लगाना है। सामाजिक विधानों को उनके अधिनियमन वर्ष के आधार पर कालक्रमानुसार व्यवस्थित कीजिए। तो यहाँ पर आपको बताना है कि कौन सा अधिनियम पहले आया है और कौन सा बाद में आया है, कौन कौन से एक्ट की बात की गई है यहाँ पे, समान पारिश्रमिक की, सती उन्मूलन, सती निरोधक, हिंदू विवाह, मातृत्व लाभ अधिनियम, कौन पहले आया है और कौन लास्ट में आया है, ऑप्शन है ये।
ध्यान से दिखाते हैं इसका आंसर, याद रखिए स्टेटमेंट में पूछा जा सकता है, क्वेश्चन रिपीट होते हैं। सती उन्मूलन अधिनियम अठारह सौ उनतीस, हिंदू विवाह अधिनियम 1955, 1955, मातृत्व लाभ अधिनियम 61, समान पारिश्रमिक यानी सबको समान जो है मेहनताना मिलना चाहिए 76, सती निरोधक 1987। Question number 16, Who explained the possible reason for the emergence of pri-, uh, primate cities in 1939? उन्नीस सौ उनतालीस में प्रमुख नगरों के उद्भव के संभावित कारणों को निम्नलिखित में से किसने व्याख्यायित किया है? Option number C, Mark Jefferson ने। ठीक है, ध्यान से देख लीजिए, शॉर्ट यहाँ पे स्क्रीनशॉट लेना चाहें तो स्क्रीनशॉट भी ले सकते हैं। क्वेश्चन नंबर 70, आंसर करिएगा इस क्वेश्चन का। क्वेश्चन नंबर 70, जब तक मैं आपको क्वेश्चन दिखा रही हूँ आप आंसर करिए। संस्कृति के अध्ययन के लिए सर्वाधिक प्रभावशाली केंद्रों में से एक centre for contemporary cultural studies किससे संबंधित है? Option number 1 university of Oxford, university of Birmingham, Delhi विश्वविद्यालय, या option number D none of the above. जो लोग भी यूजीसी नेट का एग्जाम देने जा रहे हैं या सेट एग्जाम देने जा रहे हैं या पीएचडी का एग्जाम देने जा रहे हैं और सब्जेक्ट है Sociology यानी आपका समाजशास्त्र, तो यहाँ पर इसी तरीके के क्वेश्चन आपको बार-बार फेस करने को मिलेंगे। आप पीसीएस में जाएंगे क्योंकि सब्जेक्ट तो आपका वही रहेगा जो आपका पोस्ट ग्रेजुएशन में है, तो ये सब्जेक्ट में आप चाहे आईएएस में आप जाइए, आईपीएस में जाइए, चाहे आप, अ, जो है अपना यूजीसी नेट करिए, कहीं पर भी आप जाओगे आपसे यहीं से क्वेश्चन आएंगे। टीजीटी, पीजीटी, तो ये सारे क्वेश्चन सभी जगह पे ही इंपॉर्टेंट है। तो question number 17 correct answer option number B, university of Birmingham. ठीक है, बर्मिंघम विश्वविद्यालय इंग्लैंड में एक शोध केंद्र था। ठीक है, समकालीन सांस्कृतिक अध्ययन केंद्र centre for contemporary cultural studies का, इसकी स्थापना 1964, अ, 64 में किसने की थी? स्टुअर्ट हॉल ने की थी। क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट आपके सामने क्वेश्चन नंबर 18 है असर्शन रीजन का। पहला है असर्शन, समाजशास्त्रियों को संकल्पनात्मक ब्रह्मांड से अनुभवजनक दुनिया को पृथक करना चाहिए जिसका वो निर्माण करते हैं। रीजन इज, वेबर के दृष्टिकोण में इतिहास विशिष्ट अनुभवजनक घटनाओं से संरचित है और इनका अनुभवजन्य स्तर पर सामान्यीकरण नहीं किया जा सकता। अब असर्शन रीजन में सबसे पहले तो ये देखिए कि जो असर्शन दिया गया है उसके आगे लगा लीजिए वाई। क्या लगाएंगे? वाई। कि अगर देखिए कि क्या उस क्वेश्चन का आंसर आपके उस रीजन में है या नहीं है। यहाँ पे दोनों ही सही हैं और करेक्ट एक्सप्लेनेशन है। वेबर के दृष्टिकोण में इतिहास विशिष्ट अनुभवजनक घटना से संरचित है, अनुभवजन्य स्तर पर सामान्यीकरण नहीं किया जा सकता, इसलिए समाजशास्त्रियों को संकल्पनात्मक ब्रह्मांड या अनुभवजनक दुनिया को पृथक करना चाहिए जिसके वे निर्माण करते हैं।
क्वेश्चन नंबर 19, यहाँ पे एक चीज है, कॉल मैनहीम के बारे में कौन सा कथन सही है ये आपसे पूछा गया, तो इसको मैं आप लोगों को प्रोवाइड करूंगी, तो आप लोग डायरेक्टली इसका आंसर देख लीजिए कौन कौन से तर्क सही हैं। ऐसे ही किसी भी राइटर के बारे में या किसी सोशलोजिस्ट के बारे में भी आपसे कोई स्टेटमेंट पूछा जा सकता है, तो अच्छे से पढ़ लीजिए। कॉल मैनहीम के संदर्भ में कथन सही है। 1920 के दशक में ज्ञान का समाजशास्त्र शब्द का व्यापक उपयोग उभरा और इन्होंने इसके बारे में व्यापक रूप में लिखा। मैनहीम की प्रक्रियाएं तात्विक निष्कर्ष ज्ञान सामाजिक संरचना के मध्य संबंध को स्पष्ट करते हैं। मैनहीम का तर्क है कि मार्क्स ने ज्ञान के समाजशास्त्र आदर्श निर्मित किया है। मैनहीम के अनुसार ज्ञान का समाजशास्त्र राजनीतिक जीवन के वैज्ञानिक मार्गदर्शन हेतु प्रेरित कर सकता है। तो यहाँ पर option number A, B, C और ई सही है। फिर है नेक्स्ट क्वेश्चन, कौन सा कथन सही है? अब कथन आपको सबसे पहले तो पढ़ना पड़ेगा। कथन पढ़ना पड़ेगा कि भारत में आधुनिक श्रमिक वर्ग ब्रिटिश काल के दौरान भारत में स्थापित आधुनिक उद्योगों, यातायात, परिवहन, कृषि व्यवसाय का प्रतिफल है। भारतीय श्रमजीवी सर्वहारा वर्ग अकिंचन किसानों, बर्बाद दस्तकारों, शिल्पकारों से निर्मित हुआ मजदूरी अर्जनकर्ता बन गए। भारतीय श्रमिक वर्ग में राष्ट्रीय वर्ग चेतना शिक्षित मध्य वर्ग के बहुत बाद में उदय हुआ। फिर है आपका ब्रिटिश काल के दौरान भारत के कामगार बीमारियों, बेरोजगारी, वृद्धावस्था, मृत्यु के जोखिम से संरक्षित थे। उपनिवेशी भारत के कामगारों की एक विस्तृत आबादी समृद्धि। तो देख सकते हैं इसको कितना रीड करना पड़ा है, इस वजह से रीडिंग की हैबिट थोड़ा आप लोग बढ़ा दीजिए और कॉन्सेप्ट क्लियर होना चाहिए। भारत में आधुनिक ऑप्शन नंबर ए, बी और सी सही है, ठीक है, इसको आप लोग आराम से पढ़ लीजिएगा। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ जो है क्वेश्चन नंबर 21। उस पुस्तक का क्या नाम है जिसमें डब्ल्यू एफ ऑर्गन ऑर्गबर्न ने प्रथम बार सांस्कृतिक विलंबना के बारे में परिचय कराया था? तो करेक्ट आंसर है option number B, social change. इस क्वेश्चन का सही आंसर है सोशल चेंज। ऑर्गबर्न ने अपनी पुस्तक सोशल चेंज में सामाजिक परिवर्तन के सांस्कृतिक विलंबना यानी कल्चरल लैग का सिद्धांत प्रस्तुत किया और उन्होंने संस्कृति को कितने भागों में बांटा? भौतिक संस्कृति, अभौतिक संस्कृति। उस सामाजिक समूहों को किस नाम से जाना जाता है जिसका नेट से तब आविर्भाव हुआ जब पर्याप्त व्यक्ति साइबर स्पेस में व्यक्तिगत संबंध की वेब्स बनाने के लिए सार्वजनिक चर्चा करते थे? क्वेश्चन नंबर 22, जल्दी से इस क्वेश्चन का आंसर करिएगा। जिसको भी इस क्वेश्चन का आंसर आता है जल्दी आंसर करिए, जिससे कि पता चल सके कि आपकी कितनी तैयारी है। Virtual community, residential community, non residential community या नन ऑफ द अबव।
चलिए देखते हैं सही आंसर ऑप्शन नंबर वन, उस समूह, सामाजिक समूहन को आभासी समुदाय के नाम से जाना जाता है जिसका नेट से तब आविर्भाव हुआ जब वो होता है जब पर्याप्त व्यक्ति साइबर स्पेस में व्यक्तिगत संबंध की वेब्स बनाने के लिए सार्वजनिक चर्चा, सार्वजनिक चर्चा करता है। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी थ्री, ठीक है, क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी थ्री दो स्टेटमेंट है। पहला स्टेटमेंट, मानव प्राणी बिना स्थायी निवास के निवास के लाखों वर्षों तक जीवित रहा। आरंभिक नगरों के उद्विकास का आरंभ जो है बारह हजार साल पहले हुआ। स्टेटमेंट वन, स्टेटमेंट टू, क्या होगा इस क्वेश्चन का सही आंसर? दोनों गलत हैं, दोनों सही हैं, या क्या है पहला गलत या दूसरा सही? तो सही आंसर है ऑप्शन नंबर वन, दोनों ही गलत है। प्राचीन समय में मनुष्य बिना किसी स्थायी निवास के लाखों वर्षों तक विचरण करके जीवित रहा। दूसरा कथन उद्विकास के विषय में भाई सही है दोनों ऑप्शन, यहाँ पे ऑप्शन ही गलत लिखा हुआ है, दोनों गलत दोनों गलत दिया हुआ है, जबकि यहाँ पे अगर इंग्लिश में देखिए both statement one are correct, यहाँ है क्या इनकरेक्ट। यही चीज यहाँ पे ये लोग हिंदी के साथ कर देते हैं, दोनों ही स्टेटमेंट सही है। वही मैंने कहा कि भाई पहले कौन सा निवास होता था तब भी तो वो जीवित रहा है, और बारह हजार साल पहले मानव इतिहास से पहले ही नगरों का विकास हुआ है, जैसे कि मोहनजोदाड़ो हड़प्पा की सभ्यता है। Which of the following facts are correct about concept of gender? लैंगिक संकल्पना के बारे में कौन सा तथ्य सही नहीं है? इसको पढ़ लेना, डायरेक्टली मैं आप लोगों को आंसर दिखाने वाली हूँ, चाहो तो स्क्रीनशॉट ले लेना। कथनों का सही स्पष्टीकरण है 1972 में ब्रिटिश समाजशास्त्री ओकले की पुस्तक सेक्स जेंडर एंड सोसाइटी इसी चिंतन की आगाज थी। ओकले के अनुसार जेंडर सामाजिक सांस्कृतिक संरचना है जो स्त्रीत्व और पुरुषत्व के गुणों को गढ़ने के सामाजिक नियम कानूनों का निर्धारण करता है। मीड ने 1935 में लिंग में सांस्कृतिक अंतर का अध्ययन करने वाले पहले मानव वैज्ञानिक थे। कौन? मीड। न्यू गिनी में उन्होंने तीन जनजातियों को तीन जनजातियां मिली थी, कौन सी? अरापेश, मुडगमोर, तचुम्बुली, जिनकी लैंगिक भूमिकाएं नाटकीय रूप से भिन्न थी और उन्होंने उस पर सर्च किया था। द ट्रांसफॉर्मेशन ऑफ इंटीमेसी पुस्तक के लेखक इनमें से कौन से हैं? पी बोर्दियो, यू बेक, बोड्रीलॉर्ड और गिडेंस। सही आंसर है option number D, Giddens. Giddens की पुस्तक है द ट्रांसफॉर्मेशन ऑफ इंटीमेसी जो 1992 में पब्लिश हुई। गिडेंस कौन थे? ब्रिटिश समाजशास्त्री जो संरचना के सिद्धांत आधुनिक समाजों के अपने समग्र दृष्टिकोण के लिए जाने जाते हैं। Capitalism modern social theory 1971, Emile Durkheim 1978, new rule of sociological method 1976।
अकॉर्डिंग टू टेलकॉट पर्सन के अनुसार परिवार के दो प्रमुख प्रकार या कौन से हैं? आपको यहाँ पे बताना है कि फंक्शंस ऑफ फैमिली, दो प्रमुख प्रकार के कौन से फैमिली के फंक्शंस होते हैं वो आपको बताना है। किसके अकॉर्डिंग? टॉलकॉट पर्सन के अकॉर्डिंग। तो क्वेश्चन नंबर 26 सही आंसर देख लीजिए यहाँ पे option number D, A and B, यानी प्राथमिक समाजीकरण और व्यक्तित्व स्थिरीकरण। पर्सन्स को समाजशास्त्र के प्रकारवादी के नेता के रूप में भी जाना जाता है। कथन एक, जेंट्रीफिकेशन महानगरों में संपदा की वापसी की एक प्रक्रिया है। दूसरा है कि यूरोप और अमेरिका में जेंट्रीफिकेशन महानगरों में संपदा की वापसी की एक प्रक्रिया है। इन दोनों में कौन सा स्टेटमेंट सही है? चलिए जल्दी से आंसर देखते हैं। ऑप्शन नंबर सी, जेंट्रीफिकेशन महानगरों में संपदा की वापसी की एक प्रक्रिया है जो सही है, और कथन जो दो है वो गलत है। क्यों? क्योंकि यूरोप और अमेरिका में जेंट्रीफिकेशन उन अल्पसंख्यकों की सहायता करने के लिए कार्य नहीं करता जिन्हें जाति अनुपात के आधार पर फायदा होता है। क्वेश्चन नंबर 28 फिर से है यहाँ पे वर्क्स और उनके ऑथर्स, एक बार पढ़ लीजिए, अगर एग्जाम में आ जाए तो क्या लिखेंगे इस क्वेश्चन का सही आंसर। चलिए देखते हैं इसका आंसर क्या होना चाहिए। The body and society explorations Turner, the location of culture Bhabha, the coming of post industrial society D Bell, culture as practice Berman. Question number 29, शोषण और दमन के विरुद्ध किसान विद्रोह के कारण इनमें से कौन से हैं? ऐसे ऑप्शंस को आपको पढ़ना पड़ेगा, आप विदाउट रीडिंग क्वेश्चन का आंसर नहीं कर पाएंगे। सही आंसर देख लीजिए इस क्वेश्चन का ऑप्शन नंबर डी, शोषण और दमन के विरुद्ध किसान विद्रोह का प्रमुख कारण है उनकी दशा का ह्रास, किसानों को उच्च ब्याज दर, अकाल, उत्पादों की बिक्री की कमी। भाई क्या होता था पहले, किसान क्या करते थे भाई, उच्च ब्याज दर देते थे, अगर कोई लोन लेते थे किसी साहूकार से, अकाल पड़ गया तो भी उनको हानि होती थी, बिक्री की कमी होती थी, बाढ़ सूखा, अगर बेहतर बीज नहीं मिला, यानी उनकी अल्टीमेटली उनकी दशा इतनी खराब थी जिसके विरुद्ध किसान विद्रोह स्टार्ट किया गया था। ठीक है, दशा सुधारने के लिए किसानों की ये मूवमेंट स्टार्ट किया गया। Women of women in development यानी डब्ल्यू I D विमर्श में संकल्पनात्मक परिवर्तन से संबंधित कौन से तथ्य सही हैं? डब्ल्यू I D के बारे में इसका फुल फॉर्म भी कभी पूछा जाता है, विमेन इन डेवलपमेंट। तो डायरेक्टली दिखाते हैं इस क्वेश्चन का भी जो सही आंसर है वो क्या होगा। देख सकते हैं इतना लेंथी क्वेश्चन है ये, इस समय ये लेटेस्ट पैटर्न है एग्जाम का। विमेन इन डेवलपमेंट के बारे में क्या चीज सही है? डब्ल्यू I D का मानना है कि महिला एक समजातीय समूह है। डब्ल्यू I D एक मिथक प्रक्षेप ऑप्शन पढ़ते जाइए। डब्ल्यू I D के बारे में पूरी डिटेल आपके सामने। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 31, किन अभिधारणाओं के समुच्चय पर पार्सन्स के विचार आधारित हैं? पढ़ने में शायद टाइम लगे, इसलिए मैं डायरेक्टली इसका आंसर आप लोगों को दिखाने वाली हूँ। सही आंसर है ऑप्शन नंबर सी, सभी अवधारणाओं के समुच्चय पार्सन्स के विचारों पर आधारित हैं। क्वेश्चन नंबर 32, डिसेबिलिज्म जिसे हम दिव्यांगता कहते हैं वह शब्द है जिसे उस विचारधारा के वर्णन हेतु किया जाता है जो भौतिक, सांस्कृतिक और मनोवैज्ञानिक जैसी सामाजिक बाधाओं वाले दिव्यांगजन को सुव्यवस्थित तरीके से हाशियाकरण और उन्हें अलग करती है। यानी दिव्यांगजन के बारे में पूछा गया है कि ये परिभाषा किस आधार पे है। कथन, सामाजिक सांस्कृतिक बाधाएं समाज में दिव्यांगजनों द्वारा सामना किए जाने वाले उत्पीड़न हेतु मूल कारण नहीं है। दो स्टेटमेंट हैं दिव्यांगजन की परिभाषा को प्रूव करते हुए कि वो परिभाषा क्यों दी गई है। पहला सही और दूसरा गलत। पहला सही और दूसरा गलत, यानी यहाँ पर आपसे क्या पूछा गया है कि सामाजिक सांस्कृतिक समाज में दिव्यांगजनों द्वारा सामना किए जाने वाले उत्पीड़न हेतु उसका मूल कारण नहीं है। यहाँ पर ये जो दूसरा ऑप्शन है ये गलत है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, क्वेश्चन नंबर 33, लेबलिंग सिद्धांत के लिए सही है जो विचलन की व्याख्या में एक प्रमुख प्रतिमान है, इनमें से कौन सा? लेबलिंग सिद्धांत के बारे में इसमें से कौन सी चीजें सही हैं? पढ़ते जाइए ऑप्शन, ध्यान से देखिए इस क्वेश्चन का सही answer option number B. Labelling सिद्धांत का विनिमय प्रकार से सोसाइटल रिएक्शन सिद्धांत के लिए प्रयोग किया जाता है। लेबलिंग सिद्धांत शिकागो स्कूल से प्रभावित है, यानी option number A and D only. A labelling सिद्धांत का विनिमय प्रकार से सोसाइटल रिएक्शन सिद्धांत के लिए प्रयोग किया जाता है और ऑप्शन नंबर डी लेबलिंग सिद्धांत शिकागो स्कूल से महत्वपूर्ण ढंग से प्रभावित है। फिर एक क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 34, ध्यान से देखिएगा।
अंबेडकर ने अनुसूचित जातियों के उद्धार पर बल दिया, उन्हें आगे बढ़ना चाहिए और अपने स्वयं के लिए दावा करना चाहिए, ऐसा उनका कहना था। अंबेडकर दलितों की समतावादी सामाजिक व्यवस्था के निर्माण के द्वारा मुक्ति चाहते थे और उन्होंने एक मंत्र दिया था कि शिक्षित बनो, संगठित रहो और आंदोलन करो। सही है कि नहीं? इन दोनों स्टेटमेंट में कौन सा आपको लगता है कि स्टेटमेंट सही है? दोनों सही है या दोनों गलत है या एक सही है? कौन सा सही है स्टेटमेंट? जल्दी से कमेंट करके बताइए। अंबेडकर जी के बारे में ये है जो उन्होंने करा है, दोनों ही सही हैं। यहाँ पर दोनों ही स्टेटमेंट सही हैं। उन्होंने दलितों को आगे बढ़ाने के लिए, उनके उद्धार के लिए काम किया था, ठीक है। फिर क्वेश्चन नंबर थर्टी फाइव, जैव विविधता शब्द की रचना किसने की थी? ये बहुत बार मैंने पेपर वन में भी कराया हुआ है। क्या होगा जैव विविधता? ये क्वेश्चन आयोग द्वारा ड्रॉप कर दिया गया था, ठीक है। फिर है next question, question number thirty six, assertion है यहाँ पे, रीजन नहीं है आई थिंक इसमें, असर्शन तो है बट रीजन नहीं है इसमें, इसलिए मुझे इस क्वेश्चन को भी अभी ड्रॉप करना पड़ेगा यहाँ से। आंसर पढ़ लो, लेकिन डायस्पोरा शब्द संपूर्ण विश्व में लोगों के प्रसार को निर्दिष्ट करता है। डायस्पोरा अपने खाद्य व्यंजन, क्रिकेट और सिनेमा के अतिरिक्त कई अन्य कारण के लिए भी जाने जाते हैं। बोर्दियो ने हैबिट्स की संकल्पना के माध्यम से समाजीकरण के विचार को विकसित किया और हैबिट्स में सम्मिलित है इनमें से कौन सी चीज? क्वेश्चन नंबर थर्टी सेवन, मतलब बोर्दियो ने हैबिट्स के बारे में जो चीजें कही हैं वो क्या क्या हैं शामिल हैबिट्स के अंतर्गत। तो क्वेश्चन नंबर थर्टी सेवन ध्यान से देखिए, ऑप्शन नंबर वन होगा इस क्वेश्चन का सही answer, option number A B C only. Pierre Bourdieu ने हैबिट्स वह तरीका जिससे कि लोग अपनी आदतें, कौशल, स्वभाव के माध्यम से जिस सामाजिक दुनिया में रहते हैं उस पर प्रतिक्रिया करते हैं। हैबिट्स में हैक्सिस एक व्यक्ति की मुद्रा, भाषण, धारणा, वर्गीकरण की मानसिक आदतें, प्रशंसा, क्रिया दोनों शामिल हैं। हैबिट्स विशिष्ट गुणों को धारित करते हैं और उन्हें प्रदत्त करते हैं। क्वेश्चन नंबर थर्टी एट, जल्दी से इस क्वेश्चन का आंसर करिएगा। शिकागो में भूमि के बुल्स आई की बजाय संकेंद्री अचल के रूप में प्रयोग को निम्नलिखित में से किसने व्याख्यायित किया है? Option A Bales, option number B Baker के द्वारा, ऑप्शन सी बेक और option number D Burgess. Option number D Burgess के द्वारा किया गया, ठीक है। बर्गेस के यहाँ पर आ, उनका नाम आया था अर्नेस्ट डब्ल्यू बर्गेस ने व्याख्यायित किया किसको? कॉन्सेंट्रिक जोन्स को। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने, यहाँ पर एक क्वेश्चन है कि सौतेला परिवार से संबंधित क्वेश्चन है। भाई जरा क्वेश्चन देख लें एक बार। ऐसे परिवार से संबंधित जिसमें किसी वयस्क के पास पूर्व में किए हुए विवाह से बच्चा होता है। क्वेश्चन नंबर थर्टी नाइन, सही answer option number C, step family. सौतेला परिवार ऐसे परिवार से संबंधित है जिसमें किसी वयस्क के पास पूर्व में किए हुए विवाह से बच्चा होता है। मानक विचलन विसरण का एक माप इनमें से कौन सा है? तो सही आंसर है मीन, यानी कि जिसे हम माध्य कहते हैं। क्वेश्चन नंबर 41, अब रूल नियम किसके? विवाह के। बहिर्विवाह का रूल क्या है, अंतर्विवाह का क्या है, हाइपरगेमी, हाइपोगेमी। तो यहाँ पर डायरेक्टली मैं दिखाती हूँ इसका आंसर। बहिर्विवाह स्वयं के समूह के बाहर, अंतर्विवाह समूह स्वयं के समूह के भीतर, हाइपरगेमी अनुलोम, हाइपोगेमी प्रतिलोम। Next question, question number 42, Ronald Robertson का कहना है कि सांस्कृतिक स्तर पर वैश्वीकरण निम्नलिखित कारणों से प्रारंभ हुआ। तो वो कारण कौन से थे, इसमें से आपको कंटिन्यू पढ़ने पड़ेंगे तो आप इस क्वेश्चन का आंसर कर पाएंगे। इसीलिए मैं कह रही हूँ कॉन्सेप्ट पे सब ध्यान दीजिए। रोनाल्ड रॉबर्टसन के अनुसार सांस्कृतिक स्तर पर वैश्वीकरण विश्व का संपीड़न, वैश्विक चेतना के कारण आरंभ हुआ, कारण आरंभ हुआ। रॉबर्टसन ने वैश्वीकरण को समाजशास्त्रीय विधि के रूप में परिभाषित किया, जिसमें विभिन्न संस्थाएं, प्रक्रियाएं और व्यक्तियों के बीच अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर संचार सहयोग के नए रूपों का विकास होता है। एसपीएसएस का फुल फॉर्म, एसपीएसएस एक कंप्यूटर प्रोग्राम है जिसमें मात्रात्मक आंकड़ा प्रबंधन विश्लेषण किया जाता है। एसपीएसएस का फुल फॉर्म क्या है? ये पेपर वन में भी क्वेश्चन आता है, पेपर टू में भी आता है। Option number B, statistical package for sociology and social anthropology, ये गलत है। ऑप्शन नंबर क्या सही है? बी। एसपीएसएस का पूरा नाम है statistical package for the social studies, यानी option number B social study से संबंधित है स्टैटिस्टिकल पैकेज। ऐसा सांख्यिकी सॉफ्टवेयर पैकेज है, सांख्यिकी है ये, ठीक है। सामाजिक विज्ञान, विज्ञान के क्षेत्रों में आंकड़ों के प्रबंधन के लिए उपयोग किया जाता है। Question number 44, Durkheim, Giddens, Foucault, इनके रूल्स का यहाँ पे बताया गया है जो उन्होंने बनाया है। New rules of sociological method, the rule of sociological method, the archaeology of knowledge और फेयरक्लफ क्रिटिकल डिस्कोर्स एनालिसिस किसके द्वारा दिया गया? तो सही आंसर है ऑप्शन नंबर सी इस क्वेश्चन का, Durkheim, the rules of sociological method, Giddens का है new rules of sociological method, Foucault the archaeology of knowledge and Fairclough का critical discourse analysis, the critical study of language. Question number 45, जल्दी से आंसर कमेंट कीजिए। एक अल्पसंख्यक समूह के मूल्य विषय पर और अभिवृत्तियां जो मुख्य धारा या आरोही संस्कृति के विरोधी होते हैं उसे किस रूप में जाना जाता है? क्वेश्चन नंबर 45, चलिए देखते हैं इसका सही आंसर ऑप्शन नंबर बी, प्रति संस्कृति। ठीक है, आरोही संस्कृति के विरोधी होते हैं, मुख्य धारा आरोही संस्कृति के विरोधी होते हैं, उन्हें प्रति संस्कृति के रूप में जाना जाता है। क्वेश्चन नंबर 46, मैक्स वेबर की कृतियों को, यानी जो मैक्स वेबर ने वर्क किया है उन्हें सीक्वेंशियल ऑर्डर में लगाना है, जिसमें है religion of China, ancient Judaism, economy and society, the Protestant ethics and the spirit of capitalism, the religion of India. Question number 46, सही आंसर है ऑप्शन नंबर डी। ध्यान से देखिए कब कब कौन पब्लिश हुई, क्योंकि एग्जाम में हो सकता है दोबारा रिपीट हो। Protestant ethics and the spirit of capitalism 1905 में, religion of China 1960, religion of India 1617, ancient Judaism 1718 और इकोनॉमी एंड सोसाइटी 1921। एलेक्स इंकलिस के अनुसार समाजशास्त्र की विषय वस्तु के चित्रण के लिए तीन प्रमुख मार्ग हैं, और वो कौन-कौन से मार्ग हैं कमेंट करके बताइए। A B C D E, इनमें से कौन से? देखते हैं इस क्वेश्चन का सही आंसर ऑप्शन नंबर ए होगा। यहाँ पे ए का मतलब है ए बी सी। इकिंस ने अपनी पुस्तक व्हाट इज sociology में समाजशास्त्र की विषय वस्तु का वर्णन किया। इंग्लिश के अनुसार समाजशास्त्र के विषय वस्तु के चित्रण हेतु तीन प्रमुख मार्ग हैं, विश्लेषणात्मक, अनुभवात्मक और ऐतिहासिक। विश्लेषणात्मक बताता है कि कारण क्या सुझाता है, अनुभवात्मक समकालीन समाजशास्त्री क्या कर रहे हैं, ऐतिहासिक में संस्थापक पिता ने क्या कहा। क्वेश्चन नंबर 48, कृत्रिम बौद्धिक समाज के आगमन के ठीक पहले वाला चरण जो है वो कौन सा है? सही आंसर ऑप्शन नंबर 1, ज्ञानपरक समाज का प्रथम चरण। कृत्रिम, कृत्रिम बौद्धिक समाज के आगमन के ठीक पहले का चरण ज्ञानपरक समाज का प्रथम चरण है। इस चरण में शिक्षित व्यक्ति विभिन्न क्षेत्रों में ज्ञान प्राप्त करते हैं और सामान्य जनता को उनके ज्ञान से लाभ उठाने के लिए उन्हें प्रशिक्षण भी देते हैं। क्वेश्चन नंबर 49, एक लोकप्रिय पूर्वानुमान के अनुसार सामान्य संपत्ति संपदा संसाधनों में ह्रास के निम्नलिखित रूपांतर हो सकते हैं। प्राकृतिक आपदा के कारण संसाधनों की उत्पादकता का ह्रास, उपयोग और संपत्ति अधिकारों का पुनः हस्तांतरण, यांत्रिकीकरण या साझी खेती का प्रयोग। तो सही आंसर इस क्वेश्चन का क्या है? Option number B. Option number B इस क्वेश्चन का सही आंसर है। ऑप्शन नंबर बी यानी ए बी एन सी। प्राकृतिक आपदा के कारण संसाधनों की भौतिक हानि, संसाधनों की उत्पादकता का ह्रास, उपयोग और संपत्ति अधिकारों का पुनः हस्तांतरण। इस्माइल दुर्खाइम की एनोमी की अवधारणा उनकी निम्नलिखित में से किन कृतियों में प्रबल रूप से प्रकट हुई थी?
Society, the rules of sociological method, the elementary forms of the religious life, the division of labour in society और मॉरल एजुकेशन। करेक्ट आंसर देखिए option number B, A and D. Anomie शब्द सबसे पहले फ्रांसीसी समाजशास्त्री इमाइल दुर्खीम ने प्रस्तुत किया था। एनोमी समाजशास्त्र की उत्कृष्ट अवधारणा है। दुर्खीम ने एनोमी की अवधारणा उनकी कृति सोसाइटी जो कि 1897 में आई और the division of labour in society 1893 में प्रस्तुत की है। तो गाइज अब इसके आगे के क्वेश्चन मैं कराऊंगी आपको नेक्स्ट क्लास में। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को एक बारी लाइक और शेयर ज़रूर कर दीजिएगा। साथ ही अगर आपने सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब भी कर लीजिएगा। ऑलरेडी Sociology की प्लेलिस्ट बनी है, तो अगर आप पहले के भी पेपर देखना चाहते हो तो वो आपको मिल जाएंगे हमारे इसी चैनल पे। तब तक के लिए अपना ध्यान रखें। बाकी के क्वेश्चन नेक्स्ट क्लास में अगर आप देखना चाहते हो तो आपको क्या करना है, कमेंट में येस टाइप करना है। क्या टाइप करना है आपको? येस टाइप करना है, जिससे कि मुझे पता चल जाए कि येस आप लोग इंटरेस्टेड हो नेक्स्ट इसका वीडियो देखने के लिए। और बाकी जून का पेपर मैं इसके बाद आपको तुरंत दिखा दूंगी, तो जल्दी से लाइक शेयर सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। Thanks for watching.